आज की यह video BA fourth semester Hindi की महासंग्राम रिवीजन वीडियो होने वाली है। आज की इस वीडियो में जो जो मैं आपको प्रश्न बताने वाला हूँ और उसके उत्तर बताने वाला हूँ, काफ़ी हेल्पफुल है। और सबसे पहले आज की इस वीडियो में आपको एक मॉडल पेपर प्रस्तुत करेंगे कि भैया आप जब पेपर देने जाएंगे तो आपको क्वेश्चन पेपर कैसा देखने को मिलेगा, उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो जानकारी देंगे, फॉर्मेट दिखाएंगे क्वेश्चन पेपर का। उसके बाद हम Question Answer की जो पीडीएफ है उसकी ओर हम चलेंगे, उसमें से कौन-कौन से क्वेश्चन ऐसे जो आपकी परीक्षा में इस बार आने वाले हैं और जो बार-बार रिपीट हुए उनकी भी जानकारी देंगे। तो कुल मिला के ये वीडियो आपको ज़रूर से ज़रूर देखना चाहिए यदि आपकी परीक्षा कल परसों फिर आने वाले दिनों में है, ठीक है। ba 4th semester की हिंदी की और प्रश्न पत्र हिंदी अनुवाद, ठीक है। तो फिर कंप्लीट वीडियो को देखेंगे, बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी दोस्तों, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सेमेस्टर देख लीजिए फोर्थ है, ये पिछले साल का मॉडल पेपर है। मैं आपको इसलिए प्रस्तुत कर रहा हूं ताकि आपको पता चले कि भाई मॉडल पेपर किस प्रकार का आएगा, क्वेश्चन पेपर जो होगा वो किस प्रकार का आएगा हिंदी का। सब्जेक्ट आपका हिंदी है, प्रश्न पत्र का नाम है हिंदी अनुवाद, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर समय भी दिया गया भैया कि कितने घंटे का समय मिलेगा और पूर्णांक भी दिया गया है, ठीक है। तो ये आपको देख लेना है। उसके बाद कुछ दिशा निर्देश होंगी, उनको पढ़ लेना है कि कितने क्वेश्चन का आंसर कितने शब्दों में करना है, ये जानकारी आपको ज़रूर पढ़ लेना है, ठीक है। उसके बाद सबसे पहले हम आ जाएंगे खंड आ की ओर। खंड आ में आपको यहाँ पर जानकारी दी गई है कि कितने क्वेश्चन का उत्तर कितने शब्दों में देना है, उसके लिए कितने नंबर मिलेंगे, आपको पढ़ लेना, ठीक है। तो पहला प्रश्न है अति लघु उत्तरे का, यानी कि खंड आ का, कि अनुवाद शब्द का तात्पर्य निरूपण कीजिए, मतलब कि अनुवाद शब्द की परिभाषा बताइए, अनुवाद शब्द होता क्या है। तो सबसे पहले इस वीडियो में, मतलब कि इस मॉडल पेपर से हम आपको क्वेश्चन सिलेक्ट कराएंगे और इन सभी का उत्तर भी मैंने तैयार किया है जो कि आपको नीचे मिलेगा, ठीक है। लेकिन पहले ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जान लीजिए, ठीक है। ये क्वेश्चन आप सभी के लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकता है, अगर आप परीक्षा देने जा रहे हैं तो इसका उत्तर जरूर तैयार करेंगे। इसका उत्तर भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। लगभग लगभग प्रश्नों का उत्तर मैंने तैयार कर लिया है, ओके। जो एक दो क्वेश्चन का उत्तर नहीं हो बाकी आपको हम बता भी देंगे तरीका कहाँ से मिलेगा उत्तर, ठीक है। लगभग लगभग सभी प्रश्नों का उत्तर मिलेंगे आपको, ठीक है। एक आधे क्वेश्चन का ना मिले तो वो अभी तरीका बता देंगे कहाँ से आपको मिल जाएगा। अगला प्रश्न है कि अनुवाद तथा संस्कृत का संबंध स्पष्ट कीजिए, ये भी कई बार आ चुका है, इसके बारे में आपको जानना जरूरी है। तीन नंबर है लिप्यंतरण का क्या आशय, क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम आता है, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला है कि हिंदी शब्द अनुवाद हेतु तो अंग्रेजी में कौन सा शब्द प्रयुक्त होता, दोनों के समानार्थी होने का आधार स्पष्ट कीजिए, आता बहुत कम आता, इग्नोर कर दीजिएगा। अगला प्रश्न है कि अनुवाद से संस्कृत का स्वाभाविक संबंध क्यों माना जाता है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन अनुवाद और संस्कृत से जुड़े क्वेश्चन कोई ना कोई आएगा जरूर, चाहे ये वाला क्वेश्चन आए या फिर क्वेश्चन ऊपर वाला हो सकता है, अनुवाद तथा संस्कृत का संबंध, ठीक है। इनमें दोनों में से क्वेश्चन फंसेगा, ध्यान रखेंगे।
अगला प्रश्न है कि अनुवाद के लिए पर्यायवाची शब्दों की क्या उपयोगिता है? तो अनुवाद का मतलब आप लोग पहले जान लीजिए ट्रांसलेटर, ठीक है, जिसको आप लोग इंग्लिश में ट्रांसलेशन बोलते हैं, ट्रांसलेटर, ठीक है। मतलब कि किसी भी लैंग्वेज को आ, दूसरी लैंग्वेज में परिवर्तित कर देना, उसको हम लोग ट्रांसलेट कर कहते हैं या ट्रांसलेशन कहते हैं, ठीक है। कोई वाक्य है, ठीक है, वो मान लीजिए कि इंग्लिश में है, ठीक है, तो उसको आप किसी भी ट्रांसलेटर के माध्यम से उसको मान लीजिए किसी भी भाषा में कन्वर्ट करना, चाहे हिंदी में करना है तो हिंदी में कन्वर्ट करने के प्रोसेस को इसको अनुवाद कहेंगे, ठीक है, तो आप सभी जानते भी हैं। और अगला प्रश्न है कि कार्यालय अनुवाद की परिभाषा दीजिए, फिर कार्यालय अनुवाद का अभिप्राय समझाइए। ये महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार आ चुका है और इस बार भी आएगा, पक्का नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि अनुवाद कला का सैद्धांतिक परिचय देने वाली तीन पुस्तकों के नाम और उनके लेखकों के साथ लिखिए। मतलब कि अनुवाद कला का पहले तो आपको सैद्धांतिक परिचय देना है, ठीक है, और परिचय देने वाली जो तीन पुस्तक हैं उनका नाम लिखना है, उपलब्ध तो तीन पुस्तक है उनको लिखने वाले लेखकों का नाम लिखना है, ठीक है। तो क्वेश्चन सेम टू सेम बहुत कम आता है, लेकिन तैयार कर लेंगे तो बेटर ही रहेगा। बाकी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस वीडियो में, आपको पूरा ज़रूर देखना है ताकि आपको हेल्प मिल सके। और मैं आपको ये भी भरोसा दिला रहा हूँ कि अगर आप ये वीडियो कंप्लीट देख लेंगे और जो जो मैं क्वेश्चन बताऊंगा इनको तैयार कर लेंगे तो आप अच्छे खासे नंबर लेकर आएंगे परीक्षा में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किन्हीं तीन ऐसे कोश ग्रंथों का नाम लिखिए जिसमें से एक अंग्रेजी हिंदी कोश हो, एक हिंदी अंग्रेजी कोश हो और एक हिंदी उर्दू कोश हो, ये सभी शब्द कोश हो। तो ये क्वेश्चन सेम टू सेम आने की पूरी गारंटी नहीं है, नाइन्टी परसेंट नहीं आ सकता, दस परसेंट उम्मीद है कि आ सकता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न प्रस्तुत है कि मशीनी अनुवाद किसे कहते हैं, इसकी क्षमता पर पांच वाक्य लिखे। बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मशीनी अनुवाद के बारे में पढ़ लेना है, ठीक है, नोट कर लीजिए। अब आ जाएंगे हम खंडबा की ओर। अब खंडबा में आपको देखने को मिलते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न, ठीक है, पूरी दिशा निर्देश यहाँ पर दी गई है, आपको इसको ज़रूर से ज़रूर पढ़ लेना है ताकि आपको समस्याएं ना हो, ठीक है। अब पहला प्रश्न है लघु उत्तरीय का, यानी कि खंड बा का, कि अनुवाद के गुण और दायित्व पर एक संतुलित आलेख प्रस्तुत कीजिए। तो अनुवादक, अनुवादक से क्वेश्चन, यानी कि जो भी ट्रांसलेटर होता है, ठीक है, जो भी इंसान है, मान लीजिए बहुत सारी लैंग्वेजों को बारे में जानकारी है तो कोई भी लैंग्वेज किसी भी लैंग्वेज में आसानी से कन्वर्ट कर सकता है, फिर कोई भी भाषा बोल सकता है, किसी चीज़ को किसी भाषा में कन्वर्ट कर सकता है, तो वो होता है अनुवादक, ठीक है। तो अनुवादक के गुण और दायित्व पर एक संतुलित आलेख लिखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है। बारह नंबर क्वेश्चन की अंग्रेजी हिंदी अनुवाद की प्रमुख समस्याएं कौन सी हैं, इसका समाधान कैसे किया जाएगा, ये हंड्रेड परसेंट आने वाला क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है, तो इस बार उम्मीद है कि पूरा आएगा ही आएगा, ठीक है।
उसके बाद अगला प्रश्न है कि अनुवाद के साधनों की जानकारी देते हुए बताइए कि इसमें कोश ग्रंथों की क्या उपयोगिता है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन हमेशा तो नहीं आता, लेकिन कभी कभार आता है, तो आप थोड़ा समय तो पढ़ पढ़ सकते हैं, ठीक है, इसका उत्तर। अगला प्रश्न है कि पारिभाषिक शब्दावली का तात्पर्य महत्व समझाते हुए कम से कम तीन उदाहरण लिखिए। पारिभाषिक शब्दावली से जुड़ा क्वेश्चन पक्का फंसेगा, नोट कर लीजिए हंड्रेड परसेंट। अगला है कि बैंकिंग क्षेत्र में अनुवाद कार्य का विस्तृत परिचय दीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है कि लिप्यांतरण का आशय स्पष्ट कीजिए, इसके विकास तथा उपयोग का परिचय दीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। लिप्यांतरण से जुड़ा कोई कई बार प्रश्न आ चुका है, इस बार भी उम्मीद पूरा फंसेगा। अगला है कि अनुवाद का पुनरीक्षण क्यों और कैसे किया जाता है, ये क्वेश्चन फिफ्टी फिफ्टी वाला क्वेश्चन आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है, ठीक है। तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अब आ जाएंगे हम खंड शाह की ओर, जहाँ पर आपको विस्तृत यानी कि दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन मिलेंगे। पूरी जानकारी यहाँ पर दी गई, कितने क्वेश्चन करना है, कितने शब्दों में करना है, आपको पढ़ लेना है, ठीक है। तो दीर्घ उत्तरीय का जो सबसे पहला प्रश्न ये है कि क्या अनुवाद केवल भाषिक रूपांतरण है अथवा इसके कुछ अन्य पक्ष भी हैं, विश्लेषण कीजिए, ठीक है। तो अनुवाद जो है केवल भाषिक रूपांतरण है अथवा इसके कुछ अन्य पक्ष भी हैं, इसके बारे में आपको स्पष्ट करके लिखना है और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न साबित हो सकता है, ठीक है। ध्यान रखेंगे, इसका उत्तर तैयार करना है आपको, ठीक है। और अगला प्रश्न एक सौ एक गारंटी वाला, आज तक कोई परीक्षा छूटी नहीं बी फोर्थ सेमेस्टर में हिंदी में ये प्रश्न आया हो। और ये क्वेश्चन है कि अनुवाद के क्षेत्र में रोजगार की संभावनाओं पर विस्तृत विमर्श कीजिए या फिर अनुवाद के क्षेत्र में रोजगार की संभावनाएं बताइए। यह एक सौ एक परसेंट वाला क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट फंसेगा और आपके कम से कम पाँच से दस नंबर पक्के होंगे, गारंटी वाला क्वेश्चन नोट कर लीजिए। अगला कि अनुवाद कार्य का सैद्धांतिक परिचय देने वाली किन्हीं दो पुस्तकों का परिचय दीजिए, ठीक है। तो ये मतलब कि सत्तर परसेंट इम्पॉर्टेंट है कि आ सकता, बाकी तीस परसेंट नहीं है कि आएगा, सात परसेंट उम्मीद है, मतलब सत्तर परसेंट उम्मीद है कि आ सकता है, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि अनुवाद कला साहित्य के क्षेत्र में वैश्विक आदान प्रदान का मार्ग प्रशस्त करती है, इसकी विस्तृत विवेचना कीजिए। तो अनुवाद कला साहित्य से जुड़ा क्वेश्चन एक फंसेगा पक्का, नोट कर लीजिए इसको भी, ये भी हाई लेवल क्वेश्चन है, ठीक है, ठीक है। तो इस प्रकार का आपको मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर देखने को मिलेगा जब आप परीक्षा देने जाएंगे कल परसों या जब भी, ठीक है, ठीक है। तो इन तरीके के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, ऐसा ही मॉडल पेपर होगा और कुछ इसी प्रकार के क्वेश्चन होंगे। तो इस वीडियो में, इस मतलब कि मॉडल पेपर में जितने भी प्रश्न दिए गए हैं, सबसे पहले तो इनका उत्तर तैयार कर लेना। इनका उत्तर मैंने तैयार किया जो कि मैं आपको देने वाला हूँ, अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ, और उसमें से मैं और भी क्वेश्चन हैं उनके बारे में भी हम आपको बताएंगे। बाकी हो सकता है कि जो मैंने पीडीएफ तैयार की है इन सभी प्रश्नों के उत्तर की, उसमें दो चार क्वेश्चन का उत्तर ना ही होगा तो उसको आपको ढूंढ लेना है कहाँ पर, इंटरनेट पे, गूगल पे जाएंगे, उस पर सर्च कर लेंगे, जिस भी प्रश्न का उत्तर चाहिए आसानी से मिल जाएगा, ठीक है। बाकी हम आपको पीडीएफ की ओर ले चलते हैं, Question Answer की पीडीएफ की ओर, ठीक है। और ध्यान रखेंगे अब चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही लीजिए अगर अभी तक नहीं किया तो, ठीक है। प्रश्न है, अब आ गए हम Question Answer की ओर। ये सब क्वेश्चन हमारे द्वारा तैयार किए गए हैं पर्सनली। मैंने खुद पिछले वर्ष के मॉडल पेपर को एनालिसिस किया है और इस बार परीक्षा में जो क्वेश्चन आने वाले हैं उन पे मैंने थोड़ा ध्यान दिया है, ठीक है, ताकि आपको हेल्प मिल सके। ये क्वेश्चन है और इसका उत्तर नीचे है। तो क्वेश्चन इस प्रकार का आ सकता है कि पारिभाषिक शब्द की विशेषता क्या है, ठीक है। तो उत्तर में आप लोग लिखेंगे कि ऐसे शब्द जो किसी विशेष ज्ञान के क्षेत्र में एक निश्चित अर्थ में प्रयुक्त होते हैं वो पारिभाषिक शब्द होते हैं। कहने का मतलब ये है कोई शब्द है, ठीक है, ठीक है, और उसका जो है कोई विशेष ज्ञान प्राप्त होता हो और ज्ञान के क्षेत्र में एक निश्चित अर्थ प्रयुक्त होत-, होते हैं, ठीक है, मतलब एक निश्चित उसका कोई अर्थ निकलता हो, प्रयुक्त होते हो, ठीक है, तो उसे हम कहेंगे पारिभाषिक शब्द। और जो शब्द एक निश्चित अर्थ में प्रयुक्त नहीं होते वो सामान्य शब्द होते हैं। तो ध्यान से सुन लीजिए, ऐसे शब्द जो किसी विशेष ज्ञान के क्षेत्र में एक निश्चित अर्थ निकालते हैं या प्रयुक्त करते हैं उसे हम पारिभाषिक शब्द कहते हैं। और जो शब्द एक निश्चित अर्थ में प्रयुक्त नहीं होते हैं वह सामान्य शब्द होते हैं। पारिभाषिक शब्द का अर्थ जिसकी सीमाएँ बांध दी गई हों और उनकी सीमा नहीं बांधी जाती वे साधारण शब्द होते हैं। मतलब कुछ वर्ड या फिर कुछ शब्द ऐसे होते हैं पारिभाषिक जिनकी जो सीमाएँ हैं, जिनका जो मतलब है वो बांध दिया जाता है कि हाँ इसका मतलब यही होता है, ठीक है, स्पेशल। जैसे कि एप्पल, एग्जाम्पल मैं अपने अनुसार प्रस्तुत कर रहा हूँ। एप्पल का मतलब क्या होता है? सेब ही होता है। तो सेब क्या मतलब कि एप्पल और सेब ये दोनों क्या है, इस मीनिंग है, उसका अर्थ है। तो इसकी क्या है, सीमा बाँध दी है कि हाँ एप्पल मतलब सेब ही होता है, तो सेब ही रहेगा। अगर वहीं पर बात की जाए वेजिटेबल या फ्रूट्स की बात की जाए तो वेजिटेबल में बहुत सारी सब्जियां आ जाएँगी, ठीक है, और फ्रूट्स में बहुत सारे फ्रूट्स आएँगे, ठीक है, उसमें आपका एप्पल हो सकता है, ठीक है, बनाना हो सकता है, ग्रेप्स हो सकता है, पपाया हो सकता है, तो बहुत सारी चीज़ें आ जाएँगी, ठीक है, ओके। किसके अंतर्गत? फ्रूट्स के अंतर्गत, ठीक है, फ्रूट के अंतर्गत। किसके अंतर्गत? फ्रूट यानी कि फल के अंतर्गत। अगर वहीं पर एप्पल स्पेशल बात की जाए तो उसकी सीमा बंदी, तो उसका मतलब सेब ही हुआ। तो इस प्रकार समझ लीजिए, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मूल्यांकन किसे कहते हैं। तो मूल्यांकन की परिभाषा आप अपने अनुसार भी लिख सकते हैं और जो एक परिभाषा है मैं आपको प्रस्तुत कर दे रहा हूँ। तो मूल्यांकन किसे कहते हैं, ये बड़ा प्रश्न है। तो मूल्यांकन शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, ठीक है, मूल्य प्लस अंकन, ठीक है, या अंग्रेजी के लेसन शब्द का हिंदी रूपांतरण, यानी कि हिंदी में मतलब कि इस हिंदी शब्द का आ, हिंदी रूपांतरण है, ठीक है, या अंग्रेजी के विश्लेषण शब्द का हिंदी रूपांतरण है, ठीक है। मापन जहाँ किसी वस्तु या व्यक्ति के गुणों का अंक प्रदान करता है, वही मूल्यांकन उन अंकों का विश्लेषण करता है, उनकी तुलना दूसरों से करके एक सर्वोत्तम वस्तु या व्यक्ति का चयन करता है। मतलब मूल्यांकन, जैसे कि आप जब पेपर दे देते हैं तो मूल्यांकन आप अलग अलग चीज़ों में अलग अलग अर्थ निकाल सकते हैं। एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको बता दे रहा हूँ, जब आप पेपर दे होते हैं, चाहे बीए का हो, चाहे हाई स्कूल, चाहे इंटर का, चाहे एमए का, चाहे बीएससी का, तो आपकी जो कॉपियाँ जाती हैं वो मूल्यांकन के लिए जाती हैं कि आपने क्या अच्छा पे लिखा है, क्या आपके अंदर क्वालिटी है, तो आपका वो मापा जाता है, ठीक है। उसके बाद वो अंकों के माध्यम से उसका चयन किया जाता है कि हाँ भैया आपको इस पर इतने नंबर मिलने चाहिए, ठीक है। तो इस प्रकार समझ लीजिए। तो इस प्रकार परिचय लिखेंगे। अगला है कि समीक्षा से आप क्या समझते हैं। समीक्षा शब्द आपने सुना ही तो होगा ही, ठीक है, तो इसके बारे में जान लीजिए। समीक्षा का मतलब होता है या फिर अर्थात अच्छी तरह देखना, ठीक है। समीक्षा का मतलब हुआ अच्छी तरह से देखना, जांच करना। सम्यक ठीक है, इच्छा या इच्छणम, किसी वस्तु, रचना या विषय के संबंध में सम्यक ज्ञान प्राप्त करना, प्रत्येक तत्व का विवेचन करना ही समीक्षा है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला है कि पुनर्रचना किसे कहते हैं, जिसको आप लोग बोलते हैं, ठीक है, पुनरीक्षण, ठीक है, पुनरीक्षण बोलते हैं। तो पुनरीक्षण द्वारा अधीनस्थ न्यायालय यानी कि जो कोर्ट होते हैं, ठीक है, न्यायालयों द्वारा किसी बाद में उत्तर की गई क्षेत्राधिकारी संबंधित त्रुटियों को दूर किया जाता है। पुनरीक्षण का अधिकार केवल उच्च न्यायालय को प्राप्त है। पुनरीक्षण का मतलब सिंपल से हो गया किसी चीज़ के बारे में दोबारा फिर निरीक्षण कराना, उस पर पुनर्विचार करना, उसके बारे में दोबारा, ठीक है, निरीक्षण कराना, ये हुआ पुनर्निरीक्षण, मतलब दोबारा फिर किसी चीज़ के बारे में एनालिसिस करना, जांचना, ठीक है, ये होता है। अगला है कि प्रशासनिक अनुवाद से आप क्या समझते हैं, महत्वपूर्ण टॉपिक्स है, महत्वपूर्ण प्रश्न भी है। तो प्रशासनिक क्षेत्र में अनुवाद की आवश्यकता तब होती है जब विभिन्न स्रोतों से प्राप्त होने वाले पत्र या प्रलेख ऐसी भाषा में हो जिसका ज्ञान सरकारी अधिकारियों या कर्मचारियों को नहीं है, या वह ज्ञान अपर्याप्त है, जिसको हम लोग कहेंगे प्रशासनिक अनुवाद के बारे में परिचय इस प्रकार लिखेंगे, ठीक है। अगला कि बैंकिंग अनुवाद क्या है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। बैंक साहित्य का अनुवाद, उत्तर लिखेंगे कि बैंक साहित्य का अनुवाद दो तरीके से किया जाता है। एक अनुवाद ऐसे प्रपत्रों का अनुवाद जो आम जन के सीधे संबंध रखते हैं, ठीक है, जैसे पैसा जमा करने की पर्ची, खाता खोलने का फॉर्म आदि, ये सब आ जाएगा इसके अंतर्गत, ठीक है, ओके। दूसरे शब्दों और या फिर दूसरे शब्द में तकनीकी शब्द होते हैं जो केवल बैंक के स्टाफ के व्यवहार में लाए जाते हैं, ऐसे शब्दों का अनुवाद में साहित्यिक भाषा का प्रयोग किया जाता है। तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे बैंकिंग अनुवाद के बारे में। अगला है कि वैज्ञानिक एवं तकनीकी अनुवाद से आप क्या समझते हैं, दोनों महत्वपूर्ण प्रश्न हैं।
ठीक है, तो जटिल होते हैं, इसलिए अधिकतर वैज्ञानिक साहित्य का अनुदित स्वरूप पाठकों के लिए बोधगम्य नहीं होता, जबकि तकनीकी अनुवाद का सरल और सुबोध होना वैज्ञानिक साहित्य के संप्रेषणीयता के लिए अहम होता है। पाठकों के लिए मौलिक लेखन किसी भी साहित्य को समृद्ध करते हैं, मतलब कि आपको आ, ये वाला तैयार कर लेना है, बैंकिंग वाला और ये प्रशासनिक अनुवाद, ठीक है, और ये वाला आप तैयार करें चाहे तैयार तकनीकी अनुवाद के बारे में, ठीक, पढ़ लेंगे। ये सेम टू सेम क्वेश्चन आने की उम्मीद नहीं है, लेकिन दोनों के बारे में पढ़ लेना है आपको। विधि अनुवाद क्या है? तो विधि विधि अनुवाद में होता यह है कि इसमें एक भाषा की विधि संबंधी अर्थात कानून की सामग्री, ठीक है, सामग्री को दूसरी भाषा में अनुवाद किया जाता है। जो कानून की सामग्री होती है उसको दूसरी भाषा में अनुवाद किया जाता है, ठीक है। उसके बाद अगला प्रश्न है, सामाजिक विषयों का अनुवाद किसे कहते हैं, फिर सामाजिक विषयों के अनुवाद के बारे में बताइए, ठीक है। तो ये है उत्तर, ठीक है। तो उत्तर लिखेंगे, किसी समाज की भाषा उस समाज के विकास में क्या भूमिका निभाती है, इस भूमिका में अनुवाद किस तरह सहयोग प्रदान करता है, किस तरह वह भाषा को अन्य भाषाओं, संस्कृतियों, ज्ञान के विविध क्षेत्रों में जोड़कर विकास की प्रक्रिया को सक्रिय बनाता है। तो ये सब चीज़ें जानकारी मिलती है, ठीक है, इसके अंतर्गत। तो इस प्रकार लिखेंगे सामाजिक विषयों का अनुवाद किस प्रकार होता है या फिर सामाजिक विषयों के अनुवाद का परिचय, ठीक है। तो इस प्रकार आप लिखेंगे। तो इस वीडियो में काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन शामिल हैं जो कि आपको तैयार कर लेना है। ये पूरी की पूरी पीडीएफ आपको हमारे Telegram और व्हाट्सएप पे मिल जाएगी और Telegram व्हाट्सएप का जो लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो उससे ज्वाइन हो के आप हमें सेंड मतलब कि मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें BA 4th semester hindi की महासंग्राम पीडीएफ चाहिए, तो हम आपको वहीं के सेंड कर देंगे, ठीक है। बाकी लगभग लगभग प्रश्न यहीं से आएंगे। बाकी आपके एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट, ठीक है। और एक बात ध्यान रखेंगे, अगर किसी भी प्रश्न का उत्तर थोड़ा सा मालूम है तो आप आके बना बना के लिख दीजिएगा, जिसका नहीं मालूम है उसके बारे में थोड़ा एनालिसिस करके उसके बारे में लिख दीजिएगा, क्योंकि कुल मिला के सभी प्रश्नों का उत्तर देकर आना है और कोशिश ये करनी है कि कॉपी आपकी भर जाए, ठीक है। आप बना बना के लिख दें, कैसे भी लिखें, कॉपी फिल करने के आएंगे, ठीक है। बकवास मत लिख दीजिएगा, क्वेश्चन से रिलेटेड ही लिखिएगा, ठीक है। और सभी क्वेश्चन का उत्तर देकर आएगा, मैं आपको भरोसा दिला रहा हूँ कि आप पास हो जाएंगे अच्छे नंबर से, ठीक है। बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद। आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा।